कुछ दिन पहले व्यूवर सोनू सोवम ने मेरे एक वीडियो पे कॉमेंट किया कि मैं हसकी लेंस पर वीडियो टुटोरियल बनाऊं जब उन्होंने मुझसे ये क्वेशन पूछा था तो मुझे पता भी नहीं था कि हसकी लेंस होता क्या है और उनके प्रशन पूछने पर मैंने हसकी लेंस लिया और उस पर रिसर्च करी तो सोनू थैंक यू सो मच इस वीडियो में हम समझते हैं कि हसकी लेंस क्या है और हम इसको यूज करते हुए किस किसम के प्रोजेक्स बना सकते हैं हसकी लेंस एक AI-based camera है Artificially Intelligent Camera है जिसको कि Technically Machine Vision Sensor कहते हैं Vision Based जो Machine Learning है उसके Algorithms इस कैमरा में हैं और उनको यूज करते हुए ये कई सारी चीजों को Recognize कर पाता है तो हसकी लेंस साथ चीजें Recognize कर सकता है Face, Color, Object, Object Tracking Line Tracking, Object Classification और Tag Recognition यानि की QR Code Recognition हसकी लेंस में कुछ Built-in Algorithms हैं जो की Single Click of a Button से Machine Learning को यूज करते हुए इस किसम का Object Recognition कर पाते हैं हसकी लेंस यूज करते हुए आप कई सारे Interesting Projects बना सकते हो और अगर आपको Conceptual Level पर ये समझना है कि Artificial Intelligence होती क्या है Machine Learning काम कैसे करती है तो मेरा एक और वीडियो यही चीजें समझाता है इस वीडियो का लिंक में यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ हसकी लेंस यूज करते हुए हम Object Classification का ये Project बनाना सीखते हैं अगर कोई एक Room एंटर कर रहा होगा और उस व्यक्ति ने मास्क नहीं पहना होगा तो अलाम बज जाएगा पर अगर मास्क पहना होगा तो अलाम नहीं बजेगा तो हम Husky Lens के Components को समझते हैं ये Camera है यहाँ पर ये Menu Selection का बटन है जिसको की हम Left या Right दबा कर Menu Select करते हैं यहाँ उपर जो है ये Learning बटन है इसको दबा के Camera है ये Machine Based Learning करता है ये Connector है हम इस से Husky Lens को Microbit, Arduino या किसी और Pocket Computer से या Micro Controller से Connect कर सकते हैं ये USB Port है जिससे की हम Husky Lens को Power Up कर सकते हैं इस Connector में भी एक Voltage और एक Ground के Pin है हम Husky Lens को यहाँ से भी Power Supply कर सकते हैं ये दो केवल Husky Lens को Mount करने के लिए Holes हैं इनमें हम Nut लगाके Husky Lens को Mount कर सकते हैं और दूसी तरफ ये Screen या Monitor है Husky Lens के Packet में उसको Mount करने के लिए हमारे को Clips वगेरा भी मिलते हैं सांथ ही हमारे को ये एक Rubber की Sleeve मिलती है To Protect the Camera मैंने Husky Lens के ये Black Color Mount को एक जो मैंने 3D Print किया था Microbit Holder उसके सांथ लगा दिया है First Step पर मैं ये सब चीजें Mount कर रहा हूं ये हमारा Assembled Husky Lens है इसको अब हम यूज करना सीखते हैं तो जब मैं टॉप में ये बटन दबादा हूं तो हमारा ये Menu खुल जाता है और हमारे को यहाँ पर Face Recognition Object Tracking Object Recognition Line Tracking Color Recognition Tag Recognition यानि QR Code Recognition और Object Classification ये Features मिलते हैं इसमें से हम सबसे पहले ये Object Classification वाला जो Feature है इसको यूज कर रहे हैं तो इसको Select करके हम अगर टॉप का बटन में फिर से दबा रहा हूं और Hold कर रहा हूं तो मेरे पास ये नया Sub Menu खुल जा रहा है जिसमें और Options हैं इसमें से मैं Learn Multiple Options Select कर रहा हूं क्योंकि हम चाहते हैं हम ये जो Program लिखने हैं इसमें हम With Mask और Without Mask दो Different Objects को Classify करना चाहते हैं तो ये Learn Multiple का जो Option है इसको अगर Select करके मैं इसको फिर Left Right करता हूं तो ये Toggle होके On या Off होता है मैं Learn Multiple को On करके इसको फिर से दबा रहा हूं तो अब हमारा जो Husky Lens है ये Objects Learn करने को तयार है और इसके बाद मैं Husky Lens को Train करना चाहता हूं तो मैंने अपने iPad में दो Photographs डाली हैं एक Without Mask और एक With Mask तो पहले ये Without Mask की Photograph है तो इसको मैं Point करके ये जो बीच में जो Plus का Sign है इसको Object पे Align करके टॉप में जो Right बटन है जो Learn का बटन है इसको मैं दबा के Hold कर रहा हूं तो ये Multiple Photographs लेके अपने आप जो इसका Algorithm है वो Learn कर रहा है फिर मैं Click दबा के कह रहा हूं की Learn Another Object तो अभी ये जो First Object है Husky Lens ने इसको Multiple Photographs लेके Machine Learning Algorithm के थूँ Learn कर लिया है इस Object की Recognition और उसको Object ID 1 Assign कर दी है अब मैं Next Photograph में जा रहा हूं ये With Mask है जो ये Plus है इसको मैं Face की तरफ Align करके फिर ये Top में Right का बटन दबा के Learn कर रहा हूं और इसके बाद ये Object ID 2 Assign हो गया और मैं एक और केवल एक Blank Screen As Object ID 3 Learn करना चाहता हूं तो Blank Screen पर Plus को Focus करके मैं फिर से Multiple Photographs ले रहा हूं और अब ये Object ID 3 हो गया है अब मैं और Objects Learn नहीं करना चाहता हूं तो मैंने Button Press नहीं किया तो अब हमारे तीन Objects Husky Lens ने Learn कर लिये हैं जब हम Husky Lens को Photograph Without a Mask दिखा रहे हैं तो उसको वो Automatically Object ID 1 Identify कर रहा है और जब हम उसको With Mask दिखा रहे हैं तो उसको वो Object ID 2 Recognize कर रहा है और जो Blank है उसको Object ID 3 Recognize कर रहा है अब जब हमने अपने Husky Lens को Object Classification के लिए Train कर लिया है तो हम Attach करके Microbit में Program लिखेंगे To Create an Alarm कि अगर कोई बिना Mask एंटर करेगा तो Alarm जो है वो बच जाएगा तो Husky Lens को Microbit के साथ Connect करने के लिए हमारे को ये 4-pin adapter चाहिए और ये जो है ये हम यहाँ Attach कर रहे हैं ये केबल जो adapter है ये एक तरीके से ही फिट होगा तो इसको हम इसको मैं Husky Lens में लगा रहा हूँ और इसके बाद मैं दूसरी तरफ हमारे को ये जो दो wires हैं तो ये red color का जो wire है ये तो VCC black color का जो है ये ground और उसके बाद हमारे पास एक blue color का wire है जो serial clock transmit करता है और finally हमारे पास green color का wire है जो की serial data यानि की data in a serial mode transfer करता है तो microbit में जो ये SCL और SDK serial clock और serial data की pins हैं वो pin number 19 और 20 होती है तो pin 19 और 20 हम सीधे access नहीं कर सकते है direct access हमारे पास cable 0, 1 और 2 pins की है तो इसलिए हमारे को एक breakout board चाहिए तो मैं ये breakout board ले रहा हूँ और मैं microbit इसमें fix कर रहा हूँ तो इसमें हमारे को सारी pins मिल जाती है including pin number 19 and 20 तो अब मैं ये जो blue pin है serial clock उसको pin number 19 SCL मैं डाल रहा हूँ और जो green pin है इसको मैं 20 पे डाल रहा हूँ pin number 20 यानि जो data की pin है और ground की pin को मैं ground से connect कर रहा हूँ इस breakout board में bottom में सारी pins जो हैं वो ground की हैं और ये जो VCC या voltage की pin है इसको मैं कहीं attach नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हमने जो husky lens है इसको हम USB से power कर रहे हैं तो हमारे को microbit से power लेने की जरूरत नहीं इसके लिए तो ये हमारे connections जो है ये अब हमारा husky lens और हमारा microbit जो है वो आपस पे connect होए हैं अगले वीडियो में हम make code में इसका code लिखना सीखते हैं झाले जो हमारे को जो हमारे को जो है